हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्लास एट के साइंस चैप्टर वन का पूरा कीवर्ड प्लस क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। ये कीवर्ड आपके एनसीईआरटी के बुक के at the last of the chapter में दिए हुए होते हैं। आपको इन्हें अपने नोटबुक में लिख के याद करना होता है। पहला कीवर्ड है एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। एग्रीकल्चर का मतलब होता है खेती, प्रैक्टिसेस का मतलब प्रक्रियाएँ करना। तो ये इसमें क्या-क्या आता है, तो यह उन सारी वेरियस एक्टिविटीज़ को कवर करता है जो कि फसल को रोपने से पहले और उसके काटने तक में आती है। इन्हें ही एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस कहते हैं। दूसरा होता है एनिमल हस्बेंड्री। इसका मतलब है कि एनिमल्स को कुछ फ़ायदे के लिए उन्हें पाला जाता है, पोसा जाता है, रखा जाता है, खिलाया पिलाया जाता है ताकि उन्हें उनसे कुछ लाभ लिया जा सके। फिर होता है क्रॉप। तो किसी प्लेस पे रेगुलर मैनर पे एक ही प्रकार के प्लांट जब उगा दिए जाते हैं तब इन्हें क्रॉप कहते हैं। फर्टिलाइज़र किन्हें कहते हैं? फर्टिलाइज़र वैसे केमिकल्स होते हैं जो कि किसी खास न्यूट्रिएंट में रिच होते हैं, जैसे कि फास्फोरस, नाइट्रोजन, पोटासियम। इन्हें खेतों में डाला जाता है। क्यों डाला जाता है? ताकि जो प्रोडक्शन होने वाला है वो ज़्यादा हो, वो बढ़ जाए। हालांकि यह खेतों के, यह मिट्टी को काफ़ी नुकसान पहुंचाता है, वाटर को भी पॉल्यूट करता है, हेल्थ को भी नुकसान पहुंचाता है। फिर आता है ग्रेनरी। ग्रेनरी का मतलब होता है गोदान, गोदाम। जब, जब अनाजें कट जाती है बड़े पैमाने पर तो उन्हें स्टोर करना पड़ता है, क्योंकि वो तुरंत मार्केट में बिक जाएंगी नहीं। उन्हें स्टोर करने के लिए बड़े-बड़े, बहुत बड़े-बड़े जो है इमारतें बनाई जाती हैं, उन्हें ग्रेनरी कहा जाता है। फिर होता है हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग का मतलब होता है कटना, यानी जब क्रॉप की कटाई की जाती है, जब वह पक जाता है तब वो हार्वेस्टिंग है। फिर है इरिगेशन। जब कोई भी क्रॉप लगाया जाता है, प्लांट लगाया जाता है, तो उसे समय समय पर पानी की ज़रूरत पड़ती है, टाइम टाइम पे पानी पटाया जाता है, उसे ही इरिगेशन कहते हैं। फिर होता है खरीफ क्रॉप। खरीफ क्रॉप क्या होते हैं? तो वैसे क्रॉप जो कि बरसात के दिनों में ग्रो करते हैं उसे खरीफ कहते हैं। जून से लेकर सितंबर, सितंबर तक इनका सीजन होता है। फिर आता है manure. Manure decomposed organic matter होते हैं जो कि प्लांट और एनिमल वेस्ट से बनते हैं, जैसे कि हो गया गोबर, और इन्हें खेतों में छिड़का जाता है ताकि सॉइल की फर्टिलिटी जो है बढ़ जाती है। फिर हम आते हैं प्लो पे। प्लो का मतलब होता है हल। आप लोगों ने अब तो हल का काम नहीं होता है, अब तो ट्रैक्टर से ही खेत जोत दिया, जोत दिया जाता है। तो वैसा डिवाइस जिससे कि बहुत पुराने समय में जोता जाता था खेतों को, ताकि खेतों की जो बड़ी-बड़ी मिट्टी होती थी वो टूट जाती थी, भीतर के न्यूट्रिएंट्स बाहर आ जाते हैं, इसीलिए प्लो की जाती है। वो डिवाइस होता है उसे प्लो कहते हैं।
रबी क्रॉप क्या होता है? तो वैसे क्रॉप जो कि वर्षा, जो कि सॉरी ठंडी के दिनों में ग्रो करेंगे, जैसे अभी के दिनों में अक्टूबर से लेकर मार्च तक। सीड क्या होते हैं? बीज होते हैं। प्लांट के फर्टिलाइज ओव्यूल को सीड कहा जाता है, जिससे कि नए प्लांट ग्रो करते हैं। तो अगर छींटा जाता है खेतों में तो क्या छींटा जाता है? बीज ही तो छींटे जाते हैं, जिससे कि नए प्लांट ग्रो करते हैं। फिर होता है सीलो। सीलो क्या होता है? जो ग्रेन की पक जाते हैं उन्हें स्टोर करने से पहले सुखाया जाता है ठीक से, ताकि उनमें पानी ना रहे, क्योंकि अगर उनमें पानी रहेगा तो बहुत प्रकार के, अ, क्या कहते हैं, वो ग्रेन ख़राब हो जाएगा। मॉइस्चर अगर उसमें रहेगी तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो कर जाएंगे और माइक्रो ऑर्गेनिज्म धीरे धीरे पूरे अनाज को ख़राब कर देगी। तो उन्हें एक मेटल या फिर अर्थन कंटेनर में रखा जाता है, गनी बैग में रखा जाता है, उसी स्टोर को सीलो कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। चौदह नंबर है सोइंग क्या होता है? सोइंग का मतलब होता है सॉइल में बीजों को डालना। फिर होता है स्टोरेज। स्टोरेज का मतलब उसे स्टोर करके रख लेना। इसे, इसमें क्या किया जाता है? क्रॉप को, अ, मॉइस्चर से बचाया जाता है, कीड़े मकोड़ों से बचाया जाता है, वो भी स्टोरेज बहुत लंबे समय के लिए की जाती है। फिर होता है थ्रेसिंग। आ, भूसे से जब ग्रेन को अलग किया जाता है, जैसे देखिए आपने गेहूं अगर देखा होगा करते हुए तो शुरू से लेके लास्ट तक, तो गेहूं को, गेहूं में जो रहता है प्लांट उसमें भूसा भी रहता है। जब मशीन से दोनों को अलग किया अगर दिया जाता है तो गेहूं अलग हो जाता है, भूसा अलग हो जाता है। तो इसी प्रोसेस को कहते हैं थ्रेसिंग। वीड क्या होता है? तो जैसे प्लांट है, ब-, खेत हो, प्लांट अगर बड़े पैमाने पर ग्रो होगा तो कहाँ ग्रो होगा? खेतों में ग्रो होगा, और वहाँ पे एक खेत नहीं रहते हैं, बहुत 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 बड़े बड़े जगहों में, बहुत बीघे बीघे में खेत फैले हुए रहते हैं। तो क्या होता है, प्लांट को छींटा जाता है, छींटा जाता है तो प्लांट के साथ कुछ अनडिज़ायरेबल प्लांट भी, यानी जिनकी ज़रूरत होती नहीं है, वो कुछ फ़ायदा हमें देने वाले नहीं है, बल्कि वो भी ग्रो कर जाते हैं। और जो न्यूट्रिएंट हम अपने प्लांट को देते हैं ताकि हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाए, वो न्यूट्रिएंट वो भी लेते हैं। तो ऐसे में हमारा प्लांट ग्रो कैसे करेगा? तो उसे में उस वीड को हटाने के लिए भी बहुत सारी प्रक्रिया की जाती है। तो weed, uh, in short undesirable plant होते हैं जो कि क्रॉप के साथ प्राकृतिक क्रॉप से ही ग्रो कर जाते हैं। वीडीसाइड क्या होता है? तो वीड को ख़त्म करने के लिए जिस केमिकल का यूज करते हैं उसे वीडीसाइड कहते हैं। जैसे हो गया टू फोर डी या और अल्ट्राजीन, जैसे अब इसका पूरा नाम जान लीजिए, two four dichloro phenoxy acetic acid. Winnowing क्या होता है? तो एक ऐसा प्रोसेस जिससे कि ग्रेन और चैफ का सेपरेशन होता है। विनोइंग आप लोगों ने देखा होगा घर में भी, जैसे कि चूड़ा है, चूड़ा में बहुत सारी गंदगी होती है, तो मम्मी क्या करती है, उसमें चूड़ा डाल देती है और उसे फटकती है सूप में, तो जो हल्के पोर्शन होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं और जो मोटे पोर्शन चूड़ा होता है, जो भारी भरकम होता है, वो सूप में ही रह जाता है। तो ये भी एक विनोइंग प्रोसेस है। या फिर किसान क्या करते हैं, एक बहुत ऊंचे चट्टान पर खड़े हो जाते हैं और वहाँ से सूप को लहराते हैं, ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके उसे हिलाते हैं। तो क्या होता है, जो हल्के पार्टिकल्स होते हैं, लाइटर पार्टिकल्स, वो तो उड़ जाते हैं हवा में, और जो कि भारी पार्टिकल्स होते हैं वो कंटेनर में ही रह जाते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने एक्सरसाइजेज पे। एक्सरसाइजेज क्या कहती है एनसीईआरटी की, तो देखिए पहले आपको क्या करना है, फिल अप द ब्लैंक्स करना है, यानी रिक्त स्थान को भरना है। Same kind of plant grown and cultivated on a large scale. आपने खेतों में देखा होगा, ऐसा नहीं होता है कि खेत में एक जगह हमने, वो खेती दूसरी होती है, वो खेती दूसरी होती है, लेकिन एक ही प्रकार के प्लांट जब सेम जगह पे लगाए जाते हैं और उन्हें कल्टीवेट किया जाता है तो उसे हम क्रॉप कहते हैं। अगर हमें क्रॉप को ग्रो करना है तो सबसे पहले हमें क्या देखना पड़ेगा, सॉइल प्रिपेयर करना पड़ेगा कि मिट्टी उसकी ठीक है कि नहीं, क्योंकि मिट्टी ढेले ढेले हो जाती है, उसे जोतना पड़ता है। Damage seed would dash on the top of the water किया क्या जाता है, उसके बाद बीजों का चयन किया जाता है। अगर अच्छे बीज होंगे तभी तो फसल अच्छी आएगी। तो बीज जब खरीद के लाते हैं तो अगर आप अच्छे दुकान से बीज खरीद के लाएंगे तो वो तो आपको नहीं, नहीं बेवकूफ़ बनाएंगे, लेकिन आप मान लीजिए बेवकूफ़ बन भी गए तो करना क्या है, अब खेतों में तो उसे डाल नहीं सकते क्योंकि और नुकसान हो जाएगा, तो उन सीडों को क्या किया जाता है, पानी में डाल दिया जाता है। अब जो ख़राब बीज होते हैं वो हवा, वो पानी पे तैरने लगते हैं, तो ऐसे करके पता चल जाता है कि ये बीज तो ख़राब है, इन्हें अब खेतों में नहीं डालना है। तो अगर डैमेज सीड को पानी में डाल दिया जाए तो वो क्या करेंगे, तैरना शुरू कर देंगे वाटर के सरफेस पे। फिर है कि for growing a crop sufficient sunlight, अगर किसी क्रॉप को ग्रो करना है तो किसकी ज़रूरत होगी, एकदम सनलाइट की ज़रूरत पड़ेगी, वाटर की ज़रूरत पड़ेगी और न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। न्यूट्रिएंट्स किससे दिया जाता है, फर्टिलाइजर मेन्यूर से दिया दिया दे दिया जाता है, वो सॉइल से भी ले लेते हैं। वाटर तो आपको ही देना पड़ेगा या फिर तो बारिश होती है। फिर हम आते हैं दूसरे नंबर क्वेश्चन पे। दूसरा नंबर क्वेश्चन है हमारा match the following. Match the following आपको बनाना कैसे है, तो यहाँ पे आप ये लिखेंगे और यहाँ पे इसका आंसर लिखेंगे। खरीफ क्रॉप क्या होती है, हमने पीछे ही पढ़ा। खरीफ क्रॉप में यहाँ एग्जाम्पल हो जाएंगे पैडी और मेज के। रबी क्रॉप में आ जाएंगे वीट, ग्राम, पी। रबी क्रॉप क्योंकि ठंडी में उगती है तो आप लोग मटर, मटर कब खाते लोग, जब ठंड होती है, ग्राम और वीट ये भी। केमिकल फर्टिलाइजर की बात करें तो ये हो जाता है यूरिया और सुपर फॉस्फेट। ऑर्गेनिक मैन्योर की बात करें तो ये हो जाएगा animal excreta, cow dung and plant waste, तो ये हो जाता है ऑर्गेनिक मैन्योर। यहाँ पे जो एक ऑप्शन है फूड फॉर कैटल, तो उस वो एक तरह से कहें कि उलझाने के लिए दिया गया है, उसका यहाँ पे कोई मैच नहीं है। अब हम आते हैं नंबर तीन पे। नंबर तीन क्या कहता है हमारा, आपको दो एग्जाम्पल देना है खरीफ क्रॉप का, रबी क्रॉप का, पीछे ही था, इसमें हो जाएगा पैडी मेज और इसमें हो जाएगा वीट ग्राम। अब देखिए अब आपको अपने शब्दों में इन पर एक एक पैराग्राफ लिखना है। बहुत आसान है, आप सिर्फ सुनते जाइए कहानी की तरह और इंग्लिश में उसे बना बना के लिख दीजिएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है ही, आप इसे याद भी कर सकते हैं। सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, अगर आपको खेती करनी है, उसमें क्रॉप लगाना है तो आपको सबसे पहले सॉइल को प्रिपेयर करना पड़ेगा। मिट्टी सही होनी चाहिए, तो किसी भी क्रॉप को ग्रो करने से पहले मिट्टी सही होनी चाहिए। इसमें क्या करता है, सॉइल जो पहले ही आपको बता चुके हैं, एकदम ढीला ढीला पत्थर जैसा हो जाता है, उसे तो, तोड़ना पड़ता है, उसे लूज करना पड़ता है, जिससे क्या होगा, रूट जो होगी जब हम उसे लगाएंगे तब वो नीचे तक जाएगी। मट्टी, मिट्टी लूज होगी तभी तो उसमें पानी भी नीचे तक जाएगा। तो मिट्टी को लूज करना पड़ता है ताकि जो प्लांट हम लगाए उसका जड़ नीचे तक जाए, उसमें जो पानी डाले वो भी नीचे तक जाए। और इससे ये फ़ायदा होता है कि जो रूट होते हैं वो आसानी से ब्रेथ करते हैं। और इस प्रोसेस को टीलिंग और प्लोइंग कहते हैं। ये एक प्लो के द्वारा किया जाता है। हालांकि अब तो बड़ी बड़ी अगर जहाँ पे बड़े पैमाने पर खेती होती है वहाँ बहुत बड़ी बड़ी मशीनें लगाई जाती हैं। दूसरा प्रोसेस होता है सोइंग का। सोइंग का मतलब क्या कि बीज को सॉइल में डाल देना। और पहले पुराने समय में जो हम लोग पुराने समय में जब इतना आविष्कार नहीं हुआ था तब पुराने ज़माने के ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल टूलों का इस्तेमाल किया जाता था करने के लिए। आ, जैसे कि आ, फनल का इस्तेमाल किया जाता था। फनल क्या होता है तो एक प्रकार का ट्यूब ट्यूब या पाइप होता है जो कि यानी फनल के आकार का होता था वो। फनल का मतलब होता है एक ट्यूब और पाइप जो कि टॉप से तो चौड़ा रहता है और बॉटम में नैरो हो जाता है। और फिर सीड को क्या किया जाता है, सीड को फनल में फील्ड किया जाता है, पास किया जाता है। आ, और उसके बाद, और फिलहाल की बात करें वो तो तब की बात थी, अब सीड ड्रिल का यूज कर दिया जाता है जो कि ट्रैक्टर की मदद से होता है। और ये प्रॉपर डिस्टेंस पे, प्रॉपर डेप्थ पे ही ये काम करते हैं, क्योंकि सीड को मिट्टी में डालने से पहले ये भी देखना पड़ता है कि कितना नीचे इसको डालना है। नंबर सी पे आते हैं वीडिंग। वीडिंग पे क्या होता है तो प्लांट के साथ जो कि नेचुरली अनडिजायरेबल प्लांट ग्रो करते हैं, जिनकी हमें कोई ज़रूरत नहीं होती है, वो वीड कहलाते हैं। और जब वीड को हटाया जाता है तब उसे वीडिंग कहते हैं। वीडिंग बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये प्लांट ग्रो कैसे करेंगे, वीड ग्रो कैसे करेंगे, तो हमारे ही जो न्यूट्रिएंट्स डालेंगे उसी को लेंगे और इसी के साथ कम्पीट करेंगे, जिससे कि हमारी क्रॉप, हमारी फसल अच्छी नहीं आ पाएगी। फिर होता है थ्रेसिंग। क्या होता है, ग्रेन सीड फ्रॉम चैफ, घास भूसे से जब ग्रेन को अलग करते हैं तो ये कहलाता है थ्रेसिंग। पहले ये विनोइंग के द्वारा किया जाता था और ये अब मशीन के द्वारा किया जाता है जिसे कंबाइन कहते हैं, जिसमें हार्वेस्टर और थ्रेसर दोनों मिला हुआ ही रहता है। अब हम आते हैं कि दोनों में डिफरेंस क्या होती है, फर्टिलाइज़र और मेन्योर में डिफरेंस क्या होती है। तो देखिए, फर्टिलाइज़र केमिकल होते हैं जो किसी पर्टिकुलर यानी विशेष न्यूट्रिएंट में ही रिच होंगे, जैसे या तो वो नाइट्रोजन में ही रिच होगा, फास्फोरस में ही और पोटासियम में ही। और मेन्योर क्या होते हैं तो ये ऑर्गेनिक मैटर होते हैं, जैसे कि प्लांट और एनिमल का वेस्ट, जैसे कि वृक्ष के पत्ते हो गए, एनिमल के वेस्ट हो गए, गाय का गोबर हो गया, तो ये सब हो गया मैन्योर। अगर फर्टिलाइज़र का मिट्टी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि हर साल खेती होगी तो हर साल फर्टिलाइज़र का यूज होगा ही, ये सॉइल को ख़त्म कर देता है, सॉइल की न्यूट्रिएंट को ख़राब कर देता है, वाटर को पॉल्यूट करता है, सॉइल को पॉल्यूट करता है, आदमी के हेल्थ को ख़राब कर देता है। मैन्योर से क्या होती है? मैन्योर से कोई नुकसान नहीं होता है, सॉइल का कंपोजिशन, सॉइल की न्यूट्रिएंट बढ़ जाती है, फर्टिलिटी बढ़ जाती है, इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी या पानी को कितना थाम सकता है वो भी बढ़ जाती है। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इरिगेशन क्या होता है। दो मेथड ऑफ इरिगेशन बताइए जिससे कि वाटर बचाया जा सकता है, क्योंकि पानी बचाना भी तो है। इरिगेशन का मतलब है कि सही समय पर, अ, क्रॉप को पानी देना, इरिगेशन कहलाएगा। पहला सिस्टम है जो बुक में दिया हुआ है, स्प्रिंकलर सिस्टम। ये सिस्टम वैसे जगह पे बहुत ज़्यादा यूज़फुल है जहाँ पे कि लैंड अनइवन होती है, यानी अबर खाबर होगी, बराबर समतल लैंड नहीं होगी, वहाँ पे पानी जो है बहुत कम मात्रा में अवेलेबल होती है। किया क्या जाता है कि एक परपेंडिकुलर पाइप होती है, परपेंडिकुलर आप लोग समझते होंगे 90 डिग्री ऐसे करके है, ऐसे करके परपेंडिकुलर, ऐसे करके perpendicular, having rotating nozzles at the top, top पर उसके घूमने वाले नोजल्स लगा दिए जाते हैं, उन्हें मेन पाइपलाइन से जोड़ दी जाती है। जब वाटर मेन पाइप से फ्लो करता है पंप के ज़रिए तो rotating nozzle, it escape from the rotating nozzle से ये बच जाता है। It is sprinkle on the crop as it is raining, यानी समझिए कि फव्वारे के तरह जो है इसे ऐसे सिस्टम बनाई जाती है कि जैसे बारिश होती है वैसे क्रॉप में पड़ता है तो ये भी क्रॉप में वैसे ही पानी देता है जैसे कि बारिश हो रही हो। ये सैंडी सॉइल के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि पानी जो है बहुत कम होती है उस इलाके में। अब हम आते हैं अपने दूसरे सिस्टम पे। दूसरा सिस्टम है हमारा ड्रिप सिस्टम। ड्रिप सिस्टम क्या होता है? इस सिस्टम में water flow drop by drop just at the position of, जहाँ पे जड़ होती है वहाँ पे पानी ड्रॉप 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 गिरता है, इसीलिए इसे ड्रिप सिस्टम कहते हैं। गार्डन में अगर आपको पानी देना है, वृक्षों में पानी देना है, फ्रूट प्लांट में देना है, तो ये ज़बरदस्त मेथड है। इसमें क्या होता है, एक मेन पाइप होता है जिसमें दो और पाइप जोड़े जाते हैं। नोजल्स को लेटरल पाइप से जोड़ दिया जाता है, नोजल्स को ग्राउंड कर दिया जाता है रूट ऑफ द प्लांट के पास, यानी उसे वहीं पे लगा दिया जाता है। अब ये ड्रॉप यहाँ यानी कि रूट ऑफ द प्लांट के पास वहाँ पे इसे रख दिया जाता है। तब क्या करता है, ये ड्रॉप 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 पानी रूट में देता है। तो पानी क्या होता है, इससे वेस्ट नहीं होता है। तो वहाँ पे तो ये, अ, तरीका बिल्कुल आशीर्वाद की तरह है जहाँ पे कि पानी की कमी होती है। अब देखिए क्या है, अगर वीट को, गेहूं को खरीफ सीजन में लगा दें, खरीफ सीजन क्या होता है, गर्मी वाला सीजन होता है, तो क्या होगा डिस्कस कीजिए। देखिए वीट को उगने के लिए सही समय अभी है, नवंबर दिसंबर है। नवंबर दिसंबर से लेकर मार्च अप्रैल, क्योंकि ये क्या है, रबी क्रॉप है। अगर इसे खरीफ सीजन में आ, आ, उगाना चाहे तो क्या होगा, इसकी प्रोडक्शन, इसकी उत्पादकता घट जाएगी, यानी पैसा भी लग जाएगा और उतना गेहूं प्राप्त भी नहीं होगा जितना कि हमें रबी सीजन में होने वाला है। आठ नंबर कहता है, आप बताइए कि अगर किसी भी फील्ड में लगातार प्लांटेशन की जाए क्रॉप की, तो ये सॉइल को कैसे अफेक्ट करेगा। तो देखिए जब हम क्रॉप लगाते हैं तो वो सारा न्यूट्रिएंट सॉइल से ही लेता है। एक टाइम अगर बार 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 लगाते रहें तो क्या होगा, सॉइल जो है कुछ न्यूट्रिएंट में सॉइल की कमी आ जाएगी, क्योंकि सारा न्यूट्रिएंट तो, कुछ न्यूट्रिएंट तो ये भी लेता है, बार बार करते रहें तो एक समय तो आएगा कि सॉइल की न्यूट्रिएंट कम हो जाएगी, सॉइल इनफर्टाइल हो जाएगी। इनफर्टाइल का मतलब कि अब वो जो है क्रॉप ग्रो नहीं कर पाएगी, उसकी क्षमता खत्म हो जाएगी क्रॉप ग्रो करने की, तो और वो रिप्लेनिश भी नहीं कर पाएंगे न्यूट्रिएंट। क्योंकि देखिए आपने देखा होगा जब एक बार खेती होती है तो कुछ टाइम के बाद उस जगह को छोड़ दिया जाता है ताकि सॉइल जो है फिर से जितना न्यूट्रिएंट था उसे वापस प्राप्त कर सके। लेकिन बार-बार अगर लालच के कारण लोग ऐसा करते हैं कि बार-बार बार-बार, तो एक समय ऐसा आएगा कि आ, वो मिट्टी जो है क्रॉप देना ही बंद कर देगी, क्रॉप उगाना बंद कर देगी। नौ नंबर है, वीड किसे कहते हैं और हम इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो फील्ड में आप पहले भी पढ़ चुके हैं कि अनडिज़ायरेबल प्लांट हमारे क्रॉप के साथ ग्रो कर जाते हैं तो वो वीड होते हैं, इन्हीं प्लांट को वीड कहते हैं। बहुत सारे तरीके हैं इन्हें रिमूव करने के लिए। टिलिंग बिफोर सोइंग क्रॉप, जैसे कि किसी भी बीज लगाने से पहले क्रॉप को मिट्टी को लूज़ कर दिया जाता है, तो क्या होता है, जो उतने वक्त मिट्टी नीचे से ऊपर आती है तो जो भी क्रॉप ग्रो होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे उसी समय। या फिर उन्हें क्या किया जाता है, टू फोर डी का इस्तेमाल किया जाता है, अल्ट्राजिन का इस्तेमाल किया जाता है और उन्हें ख़त्म कर दिया जाता है। या फिर आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि वो हम जब कोई क्रॉप ग्रो करते हैं तो वहाँ पे बैठ के कुछ काम करते हैं, वो करते क्या है कि जो प्लांट वीड जो ग्रो कर जाते हैं उन्हें खुरपी से आ, अलगा देते हैं, निकाल देते हैं। कुछ केमिकल भी है, टू फोर डी, अल्ट्राजिन, फील्ड में इन्हें स्प्रे कर दिया जाता है ताकि वीड मर जाए, लेकिन ये क्रॉप को डैमेज नहीं करते, क्रॉप को ये डैमेज नहीं कर पाते हैं। वीडिसाइड में क्या करते हैं, उन्हें पानी में डाल देते हैं और स्प्रे कर दिया जाता है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे एक अरेंजमेंट दी गई है, इस अरेंजमेंट को भी हम देख ही लेते हैं कि ये कहना क्या चाह रही है। प्रॉपर ऑर्डर में इस बॉक्सेस को अरेंज कर दीजिए ताकि फ्लो चार्ट हो जाए शुगर केन प्रोडक्शन का। शुगर केन की प्रोडक्शन होगी तो फ्लो चार्ट करना है। सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, देखिए सॉइल को प्रिपेयर करना पड़ेगा। उसके बाद क्या सॉइल प्रिपेयर होगी, उसके बाद सबसे पहले सॉइल प्रिपेयर होगी, उसके बाद फील्ड को प्लो से प्लोइंग करना पड़ेगा। जब प्लोइंग हो जाएगी तो उसके बाद सोइंग करना पड़ेगा, बीजों को डाला जाएगा, उसके बाद उस पर मैन्योरिंग की जाएगी। हालांकि अब तो लोग फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जब क्रॉप छोटा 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 तो उसे पानी दी जाएगी, उसके बाद क्रॉप पक जाएगा तो उसे काट दिया जाएगा, हार्वेस्टिंग की जाएगी, उसके बाद उसे शुगर फैक्ट्री में भेज दिया जाएगा। अब जो अगला क्वेश्चन है हमारा, हम वो भी देखते हैं कि आपको देखिए ये क्वेश्चन फॉलोइंग वर्ड पजल को आपको with the help of the clue given below. तो यहाँ पे आप ऐसे ही लिख सकते हैं, providing water to the crop, ये क्या होता है, इरिगेशन होता है। Keeping crop grain for a long time under proper, under proper condition, यानी उतने सारे ग्रेन तुरंत मार्केट में बिक नहीं जाएंगे, स्टोर करके भी तो रखना है, तो स्टोरेज हो जाएगा। Certain plant of the same kind grown on a large scale, तो ये क्या होता है, क्रॉप होता है। A machine use for cutting the mature crop, harvester हो जाएगा। Rabi crop that is also one of the pulses, तो ग्राम हो जाएगा। ग्रेन फ्रॉम द चैफ, तो क्या हो जाएगा, विनोइंग हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसे आप ऐसे डायग्राम बनाने की ज़रूरत नहीं है, सामने सामने लिख सकते हैं, आपका समय बच जाएगा। आप सभी सब्जेक्ट्स के ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव और इंग्लिश हिंदी के क्वेश्चन आंसर इस चैप्टर पर देख सकते हैं। समरी ईटीसी। वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।